कई महिलाओं में क्रैक निपल की प्रॉब्लम हो जाती है, यानी कि उनकी जो निपल्स होती हैं उनमें क्रैक आ जाते हैं, वो फट जाती हैं और निपल्स ड्राई हो जाती हैं, जिसकी वजह से उनमें दर्द होता है, जलन होती है, इचिंग होती है और महिलाएं अनकंफर्टेबल फील करती हैं। तो अपने इस वीडियो में यही जानेंगे इसके क्या कारण होते हैं और इसका क्या इलाज करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि ऐसे वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं महिलाओं में क्रैक निपल की प्रॉब्लम क्यों हो जाती है, इसके कारण क्या होते हैं। जिन महिलाओं की स्किन ड्राई होती है उनमें मॉइस्चर नहीं आता है, तो ऐसी महिलाओं में क्रैक निपल्स की प्रॉब्लम हो सकती है, इचिंग होती है और रूखापन भी रहता है। जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं और उनको डिलीवरी के पहले ही उनके ब्रेस्ट से मिल्क का सिक्रिएशन होने लगता है, यानी कि उनके निपल से दूध आने लगता है, तो ऐसी महिलाओं को भी क्रैक निपल्स की प्रॉब्लम हो सकती है। या फिर डिलीवरी के बाद जो महिलाएं बच्चे को दूध पिलाती हैं, यानी कि breast feeding कराती हैं, तो ऐसी महिलाओं को भी ये प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि उनके निपल्स जो होते हैं वो पहले से ही ड्राई होते हैं और जब बच्चा दूध पीता है तो वो दबाता है और दबाने की वजह से निपल्स में क्रैक आ जाते हैं। इस कंडीशन में बहुत ही ध्यान रखना चाहिए। अगर बच्चा दूध पी रहा है और आपके निपल्स क्रैक हो गए हैं, उनमें क्रैक्स आ गए हैं, तो ऐसे में ज़्यादा चांसेस होते हैं कि मिल्क के साथ में ब्लड भी आ जाए, जो बच्चे के लिए हानिकारक हो सकता है और इन्फेक्शन हो सकता है। तो ऐसी सिचुएशन में तुरंत breast feeding बंद कर देनी चाहिए, यानी कि दूध पिलाना बच्चे को बंद कर देना चाहिए और इसका ट्रीटमेंट करना चाहिए। या फिर जो महिलाएं रनिंग करती हैं, यानी कि दौड़ लगाती हैं, तो उनके जो निपल्स होते हैं वो रगड़ते रहते हैं कपड़े के साथ बराबर, जिसकी वजह से भी स्किन ड्राई हो जाती है, रगड़ आने की वजह से उसमें क्रैक्स आ जाते हैं। और इसके अलावा और भी कारण हो सकते हैं, जैसे कि निपल्स को दबाया जाना। जब तेजी से निपल्स को दबाया जाता है, जैसे कि बच्चा दूध पी रहा है वो तेजी से दबा देता है या फिर कट जाते हैं निपल्स, तब भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। या फिर और भी कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से निपल्स को दबाते हैं तो उनमें क्रैक्स आ सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ इसके कारण होते हैं। तो अब जान लेते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। अगर किसी महिला को ये प्रॉब्लम हो गई है और उसे काफी परेशानी हो रही है तो उसको तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए। और दोस्तों इसके साथ ही कुछ सावधानियां भी रखनी चाहिए, अपने आप भी इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। जैसे कि अगर स्किन ड्राई हो गई है, रूखापन है, तो उसमें मॉइस्चराइजर क्रीम या फिर लोशन लगा सकते हैं। जो महिलाएं रनिंग करती हैं, दौड़ने जाती हैं, तो ऐसी महिलाओं को कंफर्टेबल कपड़े पहनने चाहिए जिससे उनकी निपल्स में रगड़ ना आए। दोस्तों महिलाओं को हाइजीन मेंटेन रखनी चाहिए और साफ सफाई का ध्यान देना चाहिए। अगर क्रैक्स आ जाने की वजह से वहां पे इंजरी हो गई है और इन्फेक्शन हो रहा है तो वहां पर एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट लगा सकते हैं, जैसे बीटाडीन लगा सकते हैं, नियोस्पोरिन लगा सकते हैं और भी कई तरह के एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट्स आते हैं जो इन्फेक्टेड एरिया पर लगाना चाहिए। दोस्तों एक ऑइंटमेंट आता है जिसे निपकेयर कहते हैं। अगर कोई महिला क्रैक निपल्स की समस्या से गुजर रही है तब उसको ये ऑइंटमेंट जरूर लेना चाहिए। ये एक ब्रांड नेम है, इसमें जो साल्ट होता है, इसमें जो मेडिसिन होती है वो लेनोलिन होती है। स्किन के ऊपर एक पतली ऑयल की लेयर बना देता है, जैसे कि स्किन में जो ड्राइनेस होती है वो खत्म हो जाती है और स्किन नरम और चिकनी हो जाती है। दोस्तों nipcare ointment एक नेचुरल ऑइंटमेंट है, इसको भेड़ की ऊन से प्राप्त किया जाता है। ये ड्राई स्किन को मॉइस्चर करता है और जो क्रैक निपल्स आ जाता है ड्राई स्किन की वजह से, तो वहां पर ये लगाने से काफी रिलीफ देता है। nipcare ointment को इफेक्टेड एरिया पर लगाएं और धीरे से मलें। इसको हर breast feeding के बाद लगाना चाहिए, यानी कि बच्चे को दूध पिलाने के बाद इस ऑइंटमेंट को निपल्स पे लगाना चाहिए और बच्चे को दूध पिलाने से पहले इसको अच्छी तरह से साफ कर लेना चाहिए। nipcare ointment लगाने से क्रैक निपल्स की प्रॉब्लम पाँच से सात दिनों में ठीक हो जाती है। अगर फिर भी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही तो आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसको आंखों में कटे फटे या इन्फेक्टेड एरिया पर नहीं लगाना चाहिए। अगर गलती से लग जाता है तो उसको तुरंत धो लेना चाहिए। तो जान लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, nipcare ointment के क्या क्या साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों ये एक नेचुरल ऑइंटमेंट है जिसके साइड इफेक्ट बहुत ही कम होते हैं या फिर साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। कुछ इसके कॉमन साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि ईचिंग हो सकती है, स्किन पर रेडनेस हो सकती है, स्वेलिंग हो सकती है या फिर एलर्जी हो सकती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपको समझ में आया होगा क्रैक निपल्स क्या होते हैं और इनका किस तरह से ट्रीटमेंट करना चाहिए और कौन सा ऑइंटमेंट लगाना चाहिए। अगर आप किसी मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं या फिर किसी और बीमारी के बारे में डिटेल में जानकारी चाहते हैं तब आप कमेंट करके बता सकते हैं। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें। अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक Subscribe नहीं किया है, Subscribe जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि ऐसे वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे।